Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे BSNL का जो कमबैक हो रहा है उसको लेके। मतलब फिर से हम लोग देख रहे हैं कि बहुत सारा जो सब्सक्राइबर है वो लोग हम लोग जो यूज़ करते हैं नॉर्मली रिलायंस हो या फिर airtel हो या फिर वोडाफोन हो, इससे शिफ्ट कर रहा है BSNL पे। इसके पीछे एग्जैक्ट रीज़न सबको ही पता है कि जो रिसेंटली प्राइस हाइक हुआ था उसी को लेके, और इसके पीछे और भी बहुत सारा रीजन है। तो आगे जाके BSNL क्या ये जो सब्सक्राइबर BSNL के पास आ रहा है इसको मतलब रिटेन कर पाएगा या नहीं, on the other side BSNL का सर्विस कैसा होगा लॉन्ग टर्म में, इन फ्यूचर BSNL India में कैसे काम करेगा। एक टाइम में हम लोग को पता था कि भाई मार्केट में जो लीडर था वो BSNL हुआ करता था, वो बहुत पहले का बात है। उसके बाद धीरे धीरे ये प्राइवेट सेक्टर में जितना भी प्लेयर आते गए और एक टाइम में जाके BSNL का जो परफॉर्मेंस था वो बहुत ही डिप हो गया। आज के डेट में अगर हम लोग देखें BSNL का जो सब्सक्राइब बेस है वो बहुत ही कम है और हर साल ये घटता ही जा रहा था। बिफोर this price hike के पहले का जो टाइम है उसका मैं बात कर रहा हूँ। मगर प्रेजेंटली जो कंडीशन हुआ है हम लोग को पता चल रहा है कि BSNL का जो सब्सक्राइबर बेस है ये धीरे धीरे ग्रो कर रहा है और गवर्नमेंट भी अपने तरफ से डिफरेंट स्टेप ले रहा है कि आगे जाके BSNL का जो कवरेज है वो और भी बेटर प्रोवाइड किया जाए। तो अगर हम लोग इस बारे में और भी डिटेल्स जाने तो हम लोग को बहुत कुछ जानने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि BSNL में जो सब्सक्राइबर जा रहा है जो कि एग्जैक्टली एमएनपी मतलब मोबाइल नेटवर्क पोर्टेबिलिटी, गवर्नमेंट की तरफ से हम लोग को एक फैसिलिटी प्रोवाइड किया जाता है जिससे आपका जो नंबर है भले ही वो आपका reliance jio हो या फिर airtel हो या फिर वोडाफोन आइडिया हो, आप वही सेम नंबर रख के आपका जो सिम है उसको पोर्ट कर सकते हैं दूसरा आईएसपी मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जिसमें अगर आप चाहे तो BSNL या फिर कोई भी जो भी सर्विस प्रोवाइडर है उनमें। अब इनमें अगर देखा जाए तो सबसे सस्ता जो सर्विस आज के डेट में India में अवेल होगा वो होगा BSNL के तरफ से। तो प्रेजेंटली जब ये प्राइस हाइक हुआ हम लोग देखें कि राउंड अबाउट 11 से 25% तक हाइक हुआ है प्राइस, जो कि reliance jio साथ ही साथ airtel और वोडाफोन के द्वारा किया गया है। डिफरेंट पैक में डिफरेंट परसेंटेज जो था ये हो गया। इसके वजह से जो लोअर इनकम ग्रुप है, लोअर इनकम ग्रुप का ये जो मतलब मंथली जो खर्चा है ये काफ़ी बढ़ गया। अगर देखा जाए कि एक घर में 3 या 4 जन, आज के डेट में हर घर में सबके पास ही मोबाइल रहता है, किसी किसी के पास तो एक मोबाइल में 2 सिम भी रहता है, वो रिचार्ज करता है। तो ओवरऑल अगर कॉस्टिंग देखें कि हर महीने एक ही घर से अगर दो चार सौ रुपया एक्स्ट्रा जा रहा है तो हर कोई चाहेगा कि भाई दो जो पैसा है वो दो पैसा अगर बच जाता है तो वो बहुत ही अच्छा है। ऑन the other side हम लोग अगर देखें BSNL प्रेजेंटली जो कर रहा है India में वो सिर्फ जो नेटवर्क प्रोवाइड कर रहे हैं वो है फोर जी, मतलब BSNL का कोई एक्स फाइव जी का ऑप्शंस अभी India में अवेलेबल नहीं है। अगर टू जी थ्री जी बोलेंगे तो obviously they are included, but हर जगह BSNL कोशिश कर रहा है फोर जी नेटवर्क प्रोवाइड करने के लिए, जिसका जो अपग्रेडेशन है वो ऑलरेडी चल रहा है।
और hopefully by the end of September ये जो काम है ये कंप्लीट हो जाएगा। और दे आर एक्सपेक्टिंग के और भी ज़्यादा टावर्स, मेनली जो रिमोट एरिया है, जो गांव है या फिर ऐसा जगह जहां नॉर्मली कोई टावर नहीं लगाता है, उस सब एरिया में और भी ज़्यादा टावर प्लांटेशन करने के लिए, जिससे आगे जाके जो नेटवर्क का जो कवरेज का जो इशू है वो और भी ज़्यादा रिजॉल्व हो जाएगा। तब हम लोग एक एक करके देखते हैं कि पहला चीज़ जो है कि कौन लोग है जो BSNL में शिफ्ट हो रहा है। जैसे मैंने आपको कहा कि लोअर इनकम ग्रुप, ज़्यादातर जो लोअर इनकम ग्रुप है, जिन लोगों को पता है कि भाई महीने के एंड में अगर थोड़ा सा पैसा बच जाता है तो वो हम लोग के लिए घर चलाने में आसानी होगा, तो they are the person who are just using the MNP और उसके बाद वो लोग क्या कर रहे हैं, पोर्ट कर रहे हैं अपना जो सिम है वो BSNL में। अब BSNL देगा आपको 4G सर्विसेज, मगर हम लोग अगर जो यूज़र्स है हम लोग को 4G से कुछ प्रॉब्लम नहीं है, भले ही हम लोग का फ़ोन में 4G लिखे या 5G लिखे, हम लोग इतना भी मतलब ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग का नेटवर्क अच्छा है, हम लोग को डेटा मिलता रहे, हम लोग अगर कोई वीडियो देख रहे हो वो अगर स्ट्रीमिंग होता रहे, तो तब जाके हम लोग इसमें उतना ध्यान नहीं देते। जब जाके हम लोग को पता चलता है कि भाई 5G है मगर फिर भी जो डेटा मतलब है वो डेटा ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। इसके बदले से अगर हम लोग एक नॉर्मल अगर वीडियो में भी क्लिक करते हैं तो कभी कभार हम लोग देखते हैं कि भाई जो मतलब प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर है, जो लोग इंडिया में 5G प्रोवाइड कर रहे हैं, उन लोगों का भी 5G दिखा रहा है आपका फ़ोन में, मगर जो वीडियो है वो चल नहीं रहा है। तो इससे हम लोग को यही पता चलता है कि आगे जाके ये 4G और 5G का जो डिफरेंस आगे हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर इसको हाईलाइट करने का कोशिश करे कि भाई अगर आप हम लोग के साथ रहोगे तो आपको सबसे बेस्ट मिलेगा वो है 5G। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट बेकार का है, क्योंकि अगर 4G में मुझे अच्छा सा स्पीड मिल जाए तो मुझे 5G में जाने का ज़रूरत क्या है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए जो मतलब लोअर इनकम ग्रुप है उन लोग हर कोई अभी भी पुराना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, they are not interested to change their phone और अपडेट their phone के हर साल भाई मुझे अपडेट चाहिए ये सब। इसके वजह से क्या होता है कि बहुत सारा जो फ़ोन है जो पहले आता था 4G फ़ोन्स, वो 4G फ़ोन्स को बहुत कोई अपडेट ही नहीं किया है। तो उसके पास अगर 5G सर्विस प्रोवाइड किया जाता है तो उसका फ़ोन में वो 5G तो सपोर्ट ही नहीं करेगा। ऑन द अदर साइड अगर BSNL मैक्सिमम जो दे रहा है वो है 4G सर्विस, तो वो 4G सर्विस से वो आराम से अपना जो पुराना फ़ोन है वो यूज़ कर पाएगा और अपना जो जो भी काम है वो अपना निपटा पाएगा। साथ ही साथ पर मंथ अगर देखा जाए एक ह्यूज अमाउंट ऑफ पैसा जो है वो अपना सेविंग्स करेगा। तो यही मेन रीज़न है BSNL का सब्सक्राइबर जो अभी अचानक से बढ़ रहा है। तो इसमें अगर हम लोग देखें कि राउंड अबाउट ढाई लाख कस्टमर है जो लोग MNP मतलब मोबाइल नेटवर्क पोर्टेबिलिटी का यूज़ किया है और BSNL का सर्विस में पोर्ट किया है। इसमें एक मैसेज भेजना पड़ता है, उसके बाद वहाँ से एक नंबर आता है, वही नंबर का जो वैलिडिटी होता है 15 डेज तक आपको जाना पड़ता है BSNL का ऑफिस में, फिर बोलना पड़ता है कि ये नंबर है, आप मेरा BSNL का सिम दे दो।
और मेरा जो पुराना नंबर है, फ़ोन नंबर जो है आपका वो सेम ही रहेगा। ऑन द अदर साइड आपका सर्विस प्रोवाइडर चेंज होकर हो जाएगा बी एस। तो ये अगर आप चाहे कि आप अपना पैसा या फिर आपके पास दूसरा सिम है, अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं थोड़ा सा खर्चा कमाऊँ या फिर आपका एरिया में अगर नेटवर्क का कोई इशू नहीं है BSNL का, तो आप इसमें शिफ्ट हो सकते हैं। अब जो क्वेश्चन अराइज होता है यहाँ कि भाई आगे जाके क्या BSNL इसको हैंडल कर पाएगा, BSNL का इंफ्रास्ट्रक्चर इस लेवल पे है या नहीं, ये भी एक मैटर करता है। तो इसमें क्या होगा ये हम लोग को आगे पता चल जाएगा। ऑन द अदर साइड हम लोग एक चीज़ देखे हैं कि प्रेजेंटली BSNL जो है वो टाटा के साथ मिलके एक आगे जो नेटवर्क डेवलपमेंट है उसमें काम करेगा, जो लोकल एरिया में नेटवर्क डेवलपमेंट है उसमें काम करेगा। तो हो सकता है कि BSNL को थोड़ा सा टाइम लगे कम्प्लीटली एक्टिव होने में, मगर अगर वो टाइम हम लोग उसको दे देते हैं उसके बाद BSNL का नेटवर्क जो है वो और भी बेहतर हो जाए। ऑन द अदर साइड हम लोग जो इंडियंस है हम लोग को पता है कि अगर कोई भी फर्म गवर्नमेंट के साथ कनेक्टेड है या फिर गवर्नमेंट एडेड है, ऐसा कोई फर्म से हम लोग को कुछ सर्विस मिलता है तो उसमें हम लोग को दो पैसा खर्चा कम होता है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं, हो सकता है हम लोग को सर्विस बढ़िया मिल जाए मगर खर्चा भी ज़्यादा होता है। तो अगर आपको पैसा बचाना है तो आपका डिसीजन है आप कहाँ जाएंगे। ऑन द अदर साइड अगर आपको पैसा बचाना नहीं है तो आप अपना जो भी मतलब जिसको भी आप दे रहे हो, आप अपना पर मंथ जो रिचार्ज कर रहे हो वो आप कर सकते हैं। आप वो लोग फिर से कब हाइक कर देगा ये तो पता नहीं है, क्योंकि एज पर जो डेटा है उसमें अगर हम लोग देखें तो हम लोग को पता चलता है कि India में जो डेटा का चार्जेस है ये कंपेयर टू अदर कंट्रीज ये काफ़ी कम है, जिसको लेके मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा हूँ, अगर आप चाहे तो आप चैनल में जाके देख सकते हैं। और जब ये प्राइस हाइक हुआ था उस टाइम में ये बात आगे आया था कि भाई India में जो प्राइस चल रहा है मोबाइल डेटा का ये काफ़ी कम है कंपेयर टू अदर कंट्रीज। ये बात सही है नो डाउट, बट आगे जाके अगर इसको वैलिड करके फिर से प्राइवेट सेक्टर में जो प्लेयर्स है वो लोग फिर से हाइक करता है तो हम लोग जैसे जो इंसान है, हम लोग का जो पॉकेट का खर्चा है उस पर ये और भी प्रेशर क्रिएट कर सकता है। तो यही सोच के बहुत कोई है जो लोग के ऑलरेडी एमएनपी यूज़ कर रहा है और BSNL में शिफ्ट हो रहा है। तो ये तो था एक साइड का data. On the other side अगर हम लोग देखें कि BSNL के पास नया 25 लाख कस्टमर ऐड हुआ है, ये लोग पोर्ट नहीं किया है, एमएनपी यूज़ नहीं किया है, ये लोग नया BSNL सिम लिया है और वही सिम ये लोग आके जाके यूज़ करने वाले हैं। तो इससे हम लोग को पता चलता है कि ऐसा भी बहुत कोई है जिन लोगों को पोर्ट करना आता नहीं है, या फिर हो सकता है कि वो लोग पोर्ट में इंटरेस्टेड नहीं है, उन लोगों को पता है कि भाई इतना अगर खर्चा बढ़ गया तो मैं ऑल्टरनेट सिम ले लेता हूँ, आगे जो है सबको बोल दूंगा कि मेरा जो नया कम्युनिकेशन नंबर है वो ये नंबर है, आप इसमें कॉल कीजिए। तो आगे जाके अगर यही same trend BSNL quality service provide कर पाए, BSNL लॉन्ग टर्म में अगर ये क्वालिटी जो सर्विस है वो अगर प्रोवाइड कर पाए अपने कस्टमर को, साथ ही साथ जो नेटवर्क है उसमें और भी ज़्यादा तरक्की हो, तो इन फ्यूचर जाके BSNL का जो ये कस्टमर बेस घट रहा था वो कस्टमर बेस इन फ्यूचर जाके और भी ग्रो कर सकता है। अगर हम लोग मार्केट शेयर के हिसाब से देखें तो हम लोग को ये जो प्राइस हाइक हुआ है इससे पहले BSNL का मार्केट शेयर था लगभग 7.93% और अगर हम लोग उससे भी एक साल पहले देखें, उस टाइम में BSNL का था 9.3 परसेंट। तो आप समझ ही रहे हैं ये कस्टमर जो डेटाबेस है ये धीरे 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 घट रहा था BSNL का, मगर जब से ये प्राइस हाइक हुआ है तब से BSNL का जो कस्टमर बेस है ये धीरे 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 बढ़ रहा है। प्रेजेंटली इसका एग्जैक्ट क्या कैलकुलेशन है ये हम लोगों को एंड ऑफ द मंथ पता चल जाएगा। और होपफुली अगर BSNL इन फ्यूचर जाके अच्छी तरह से सर्विस प्रोवाइड करे तो ये जो डेटाबेस है ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, क्योंकि हम लोग को चाहिए भाई जो भी हम लोग को कम पैसा में अच्छा सामान प्रोवाइड करे हम लोग उसी का लेंगे, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, या फिर चाहे कोई दूसरा और हो। कल जाके अगर कोई India में आता है कि भाई हम लोग टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करेंगे, और वो जो इनिशियली जैसे कि एक टाइम में रिलायंस प्रोवाइड कर रहा था कि भाई बहुत एक लॉन्ग टाइम के लिए ये फ्री प्रोवाइड करे, तो हम लोग उसी में शिफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि हम लोग को दो पैसा बचाना है। और आगे जाके BSNL अगर एक बेटर सर्विस प्रोवाइड करता है वो भी लो कॉस्ट में, तो जो लोगों के पास ज़्यादा पैसा नहीं, जो लोअर इनकम ग्रुप है वो लोग इसमें ज़्यादा शिफ्ट करेंगे। एक चीज़ मैं आपको बोलना भूल गया कि हम लोग अगर BSNL का ये जो सब्सक्राइबर गेन हो रहा है इसको अगर ठीक से देखें तो हम लोग को पता चलता है मेनली जो सब्सक्राइबर गेन हो रहा है they are the prepaid customer. अब प्रीपेड कस्टमर ज़्यादा जल्दी शिफ्ट हो जाता है, मगर पोस्टपेड कस्टमर का जो शिफ्टिंग है ये हम लोग देखते हैं कि ये लोग इजीली चेंज नहीं करते हैं। पोस्टपेड कस्टमर का हमेशा कोई भी कंपनी देख लीजिए तो वो कंपनी जो है पोस्टपेड कस्टमर से ज़्यादा अर्न करता है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए जो भी ये प्राइवेट सेक्टर है उन लोगों को जब पूछा गया कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है तो आप लोगों का क्या राय है, they are saying कि हाँ भाई ऐसा हो रहा है, ये हम लोग को पता है सब कुछ, we are just noticing everything, but on the other side एक चीज़ आपको भी समझना चाहिए कि ये ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा हम लोगों को, क्योंकि जो लोअर इनकम ग्रुप है वो लोग शिफ्ट कर रहे हैं और हो सकता है कि अगर सर्विस ना मिले तो वो लोग फिर से वापस शिफ्ट कर जाए, ये बात भी सही है। ऑन द अदर साइड अगर लोअर इनकम ग्रुप जाता है तो एक सब्सक्राइबर के पीछे जितना पैसा मिल रहा है आईएसपी को, वो पैसा जो है वो कभी कम है। और अगर ऐसा होता है कि जो हाई मतलब बहुत ज़्यादा बिल पे करता है पोस्टपेड कस्टमर, वो लोग अगर शिफ्ट कर जाते हैं एक ह्यूज अमाउंट में, तब जाके आगे जो कंपनी है, जो प्राइवेट सेक्टर है, उन लोगों को ध्यान थोड़ा सा मतलब हिलेगा कि भाई क्या करना है, हम लोग कुछ नया प्लान करते हैं या फिर हम लोग का जो प्राइस है उसको हम लोग फिर से डिक्रीज करते हैं। मगर ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि वो लोग अपने तरफ से अच्छा सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, साथ ही साथ जो टेक्नोलॉजी है वो फाइव जी है। On the other side B S N L four G दे रहा है। अगर फोर जी टेक्नोलॉजी में भी BSNL और भी बेटर कर सकता है अपना नेटवर्क, तो इन फ्यूचर जाके BSNL एक लॉन्ग टर्म प्लेयर बनने वाला है। एक टाइम में था मार्केट में जो BSNL था वो रेगुलेटर हुआ करता था, मतलब BSNL का प्राइस हाइक हुआ तब जाके प्रीपेड जो सर्विस प्रोवाइडर है वो लोग अपना प्राइस हाइक करते थे और कस्टमर को हाँ भाई रिचार्ज जो है ये तो चेंज हो गया ऐसा सुनने को मिलता, क्योंकि उस टाइम में BSNL का जो कस्टमर बेस था वो काफ़ी बड़ा था, वो सबसे बड़ा था। ऑन द अदर साइड धीरे धीरे मार्केट में ये जितना भी प्राइवेट प्लेयर ये एंट्री लेते गए और ये जो चेंजेस है ये आते गए और उन लोगों का भी जो कस्टमर बेस है वो बढ़ता गया, तो BSNL का जो ये पावर था ये धीरे धीरे घट गया। प्रेजेंटली ये BSNL को एक चांस मिला है, टू डॉट वर्जन हम लोग कह सकते हैं कि BSNL का ये टू डॉट ओ है। तो इसमें अगर BSNL आगे जाके लॉन्ग टर्म में एक जो प्राइस BSNL ने रखा है उसी प्राइस में अगर बेटर सर्विस प्रोवाइड कर पाएगा तो ऑब्वियसली बहुत सारा कस्टमर BSNL गेन कर सकता है और हो सकता है कि इन फ्यूचर अगर मार्केट में जो प्राइवेट सेक्टर है, जो प्राइवेट सेक्टर में जो भी प्लेयर है वो लोग इसको देख के अपना भी प्राइस को चेंज कर सकता है अगर एक huge amount of customer shift हो जाता है BSNL पे। तो आगे जैसे जैसा होगा कुछ भी अपडेट मैं आपको देता रहूंगा। और अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक में कोई भी कुछ जानना है या फिर कोई भी वीडियो देखना है तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L को जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ वीडियो देख सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको ऐसे ही वीडियो देखना अच्छा लगता है तो आपके जो पार्टनर है या फिर आपके जो नज़दीक में जो भी दोस्त है उसको भी हो सकता है कि आपका ये व्यू अच्छा लगे। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप हम लोग जैसे नया क्रिएटर को अगर थोड़ा सा हेल्प करना चाहते हैं ये वीडियो उनके साथ शेयर कीजिए और दोनों में वीडियो का जो मज़ा है वो लीजिए। आज के लिए इतना ही, मैं अतनु, थैंक यू।